सब्सक्राइब एंड प्रेट अगर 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 देना दबाद देना और बिना टाम उसकर आगे बढ़ेंगे इस तूड़े में पहले अपड़ेट की जिसमों नोकिया के तरफ से खबरा रिया है जिसमों फानली नोकिया 5.3 का कुछ आप पर थोपड़ा निकल कर आज़के आ आप देख सकते हैं इसमों दिखने में तो ऐसा होगा कुछ इसके लाइव ठोपड़े निकल कर आचुके हैं फानली यह तो लाइव फोटो इस नोकिया 5.3 के वैसे तो आपको स्क्रीन पर दिख रहे होएंगे वैसे तो लंडन्डन में 19 मार्च को इसकी इवेंट होगी यह तो इसमें आपको नोकिया के बहुत सारे स्माटफोन भी लॉंच करेगा अपने 19 सरी को इसी माने के 19 सरी को वैसे आप नोकिया 5.3 का थोपड़ा और नोकिया 8.3 का भी फोटो बहुत जल्स निकल कर आएगा और इसी माने ना नोकिया 8.200 परसेंट इंडिया में आएगा तो यह 100% guarantee के साथ बोलतो हम आपको leak कर लेना वैसे आप Nokia 8.2 का इंतिजार कर रहे हैं तो इसी मेने आप को मिल जाएगा दोसमों करमात करें दुसरे bit की दोसमों Samsung के तरफ से खबरा रिये दोसमों finally Samsung Galaxy M21 की इंडिया की launch date निकल कर आ चुकिए है आप पहले तो इसके कुछ specs निकार देख लिए और यह थोपड़ा देख लिए इस Samsung की M21 का भी 6000 mAh की big battery होगी 6.4 inches का एक आपको super AMOLED display मिलेगा और साथ में आपको triple rear camera होगा और इसमें से 48mm का primary होगा और साथ में दो एक आपको टुंटी में मिलेगा इसमें और इसमें आपको दो वेरेंट्स मिलेंगे तो एक होगा 4gb 54gb और एक होगा 6gb 128gb और इसमें प्रोसेसर लगा होगा अगर मैं कहूं तो इसके प्रोसे प्रोसे तो देखिंगे सो कमाल की बाद 6HRMS की बैटरी है यह लॉंच हो रहा है इस तो इसी महेंने के 16 मार्श को 16 आतारिक को लॉंच होने वाला सुई इंडिया में इंडिया में लॉंच हो जोगा 16 मार्श को वैसे आप भी को इंटिसार कर करके भूल भी गए होएंगे इसको फिलाल बहुत दिन से ख़बर दे रहा था रियल में यूट्यूब को लेके यह अप्रिल या में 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 लॉंच हो सकता है यह तो होगा या नहीं होगा देखिंगे मतलब या 2021 में लॉंच हो देखेंगे क्योंकि हमको 2019 से हमको इसकी खबर इसके आपको हमको न्यूज सुनने के लिए मिल रहे हैं अभी तक यह लॉंच हुआ नहीं हुआ भूच लिएग इसमें प्रोसेशर को अपको अप्डाउन होता है नीचे उपर नीचे ऊपर होता है न ऐसे आप भी इसको भूल गया थे क्या अंतिसार कर करके ज्ड़़ा नीचा करके लिक बताए देनड मत किरें दसर एक की तो शौमी की तरफ से खबर आ रही है तो यह बाद नूस हो सकती है शौमी तोड़े यहां पर दिल तोड़ दिया यह हुआ यह सो रेडमी का नोट नाइन प्रो मैक्स ने ट्वीट किया था ट्वीटर पर और आपको कुछ दिन पहले बता जा रहता है कि आप हमारे डिमी न नोट नाइन प्रो मैक्स आएगा ऐसा बता जा रहता है और हम सो चाथे रहते हैं रaden में गत्रों में 775G वाले प्रोच्टर के साथ में वही फोने आपर रेडमी का नोट 9 Pro Max बनकर लौंच हो सकता है ऐसा है आपका क्या कहा ना अभी यूनिक डिजाइन होगा कुछ फ्लैक्शीप से भी बाफ होने वाला यह स्मार्फोन ऐसा सोचा था क्या जरा नीचे कमट्स में बताएं करें दुसरे अपडेट के तरफ से खबर आ दिया है इंडिया में पोको एफ़ोन में अंडर वर्टेन का अपडेट यहां पर निकल कर आ चुका अपडेट को रूल आउट करना शुरू कर दिया कुछ लोगों को मिला भी एंडोड टेन का अपडेट और कुछ लोगों ने टेन का अपडेट आचुका है पोको एफ़ोन में यह तो ओल्ड है लेकिन फिलाल आपको अंडरोड टेन का अपडेट मिल रहा है और यह बेस्ट होगा और साथ में इसकी फाइल साइज होगी अगर आपके पास टूजीबी डेटा है या कोई वाइफाइ केनाट करके बैट में पर द्र learners के साुपूंना फॉय रियुक्त सब्सक्राड और फॉच्गा बडबे प्रोच्टर के मता आझा रहे हैं कि 2080 charisma के साथ में स्मार्टफून आला की obstruction चुरू हो जाएंगे 2020-旅ब जैसे होता है वैंसे हमान हम elbow देखने के हमको यही प्रोस्टर मिलेगा वावे का जो मेट 40 होगा ना उसमें भी हमको प्रोस्टर के साथ में यह स्मार्टफोन मिलेंगे वावे का मेट 40 और एपल का 12 पहले से भी 50% हार्ड बन कर आने वाले मतलब बहुत हाडवेर इनका बहुत ही बेटर होगा बहुत अच्छे से कर आ दिये मेट 40 पहले के यहां पर 50 परसेंट बेटर मिलेगे पहले सी भी इस फाय एन्यम वाले चीप के साथ में वैसे आपको क्या करना है सो आप एक्साइड हैं क्या जड़ा नीच्चे कांट्स में बताई देना तो स्वांस के टेकने में पर तुमनती है आपको पसंदी आयोगा मिलते हैं आप से एक और ने ओड़े में तब तक के लिए टेक केर